नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK ADHYAYA में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं भारत के सभी राज्यों के मुख्यमंत्री एवं राज्यपालों के बारे में। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम लोग देख लेते हैं आंध्र प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है। तो दोस्तों आंध्र प्रदेश के अभी वर्तमान में जो मुख्यमंत्री बने हैं वो बने हैं एन चंद्रबाबू नायडू। ये इनका फ़ोटो है दोस्तों। साथ ही हम देखें आंध्र प्रदेश के राज्यपाल के बारे में तो दोस्तों उनका नाम है एस अब्दुल नज़ीर। ये इनका फ़ोटो है। आगे देख लेते हैं एन चंद्रबाबू नायडू दोस्तों जो हैं ये तेलुगु देशम पार्टी से हैं और इन्होंने वाई एस जगन मोहन रेड्डी का स्थान लिया है। आंध्र प्रदेश के बारे में देखें तो दोस्तों जो आंध्र प्रदेश है इसका गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती है। आंध्र प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या 25 है, राज्यसभा सीटें 11 हैं, विधानसभा सीटों की संख्या 175 है। वहीं हम देखें आंध्र प्रदेश का एक बहुत ही प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है जिसका नाम है कुचिपुड़ी। ठीक है, आगे देख लेते हैं उड़ीसा के बारे में देखें तो दोस्तों अभी उड़ीसा के वर्तमान में मुख्यमंत्री बने हैं मोहन चरण मांझी। ये इनका फोटो है दोस्तों। साथ ही हम देखें उड़ीसा के राज्यपाल के बारे में तो दोस्तों उनका नाम है रघुवर दास। ये इनका फोटो है। आगे देखें मोहन चरण मांझी दोस्तों भारतीय जनता पार्टी से हैं। यह उड़ीसा के 15वें नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं। उड़ीसा के बारे में देखें तो दोस्तों उड़ीसा की जो राजधानी है यह है भुवनेश्वर। उड़ीसा को दोस्तों राज्य का दर्जा 1 अप्रैल सन 1936 को दिया गया। उड़ीसा में लोकसभा सीटों की संख्या 21 है, राज्यसभा सीटें 10 हैं, विधानसभा सीटों की संख्या एक सौ सैंतालीस है। वहीं यहाँ का एक प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है जिसे ओडिसी कहा जाता है। ये उड़ीसा का मैप है। आगे देखते हैं अरुणाचल प्रदेश के बारे में तो दोस्तों अरुणाचल प्रदेश के अभी वर्तमान में जो मुख्यमंत्री बने हैं उनका नाम है पेमा खांडू। ये इनका फोटो है दोस्तों। साथ ही हम देखें अरुणाचल प्रदेश के वर्तमान में राज्यपाल कौन है तो दोस्तों इनका नाम है कैवल्य त्रिविक्रम परनाइक और ये इनका फोटो है। अरुणाचल प्रदेश के दोस्तों बारे में देखें तो जो पेमा खांडू है दोस्तों यह भारतीय जनता पार्टी से है और यह अरुणाचल प्रदेश के नवे नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं। अरुणाचल प्रदेश की दोस्तों जो राजधानी है ईटानगर है। अरुणाचल प्रदेश का गठन 20 फरवरी सन उन्नीस सौ सत्तासी को हुआ था। अरुणाचल प्रदेश में लोकसभा सीटें हैं 2, राज्यसभा सीटों की संख्या 1 है, विधानसभा सीटें हैं 60। नेक्स्ट, सिक्किम के दोस्तों अभी वर्तमान में मुख्यमंत्री चुने गए हैं प्रेम सिंह तमांग। ये इनका फोटो है। साथ ही हम देखें सिक्किम के Governor के बारे में तो दोस्तों उनका नाम है गंगा प्रसाद। ये इनका फोटो है।
आगे देखें, प्रेम सिंह तमांग दोस्तों सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा पार्टी से हैं। यह वर्तमान में सिक्किम के छठवें नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं। सिक्किम के बारे में देखें तो दोस्तों सिक्किम की जो राजधानी है वो है गंगटोक। सिक्किम का गठन दोस्तों 16 मई 1975 को हुआ था। सिक्किम में लोकसभा सीटों की संख्या एक है, राज्यसभा सीटें एक है, विधानसभा सीटों की संख्या बत्तीस है। नेक्स्ट देखते हैं हरियाणा के बारे में। दोस्तों हरियाणा के अभी वर्तमान में जो मुख्यमंत्री बने हैं वो बने हैं नायाब सिंह सैनी, ये इनका फोटो है। वहीं हम देखें हरियाणा के Governor के बारे में तो दोस्तों वहाँ के जो राज्यपाल हैं वो हैं बंडारू दत्तात्रेय, ये इनका फोटो है। आगे देख लेते हैं नायाब सिंह सैनी दोस्तों भारतीय जनता पार्टी से हैं और यह हरियाणा के ग्यारहवें नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं। हरियाणा के बारे में देखें तो दोस्तों तो हरियाणा की राजधानी है चंडीगढ़। हरियाणा राज्य का गठन 1 नवंबर सन उन्नीस सौ छाछठ को हुआ था। हरियाणा में लोकसभा सीटों की संख्या है 10, राज्यसभा सीटें हैं 5, विधानसभा सीटों की संख्या है 90। आगे देखते हैं झारखंड। दोस्तों अभी झारखंड के वर्तमान में जो मुख्यमंत्री बने हैं वो बने हैं चंपाई सोरेन, ये इनका फोटो है। बात करें झारखंड के वर्तमान में राज्यपाल की तो दोस्तों ये हैं सीपी राधाकृष्णन, ये इनका फोटो है। आगे देख लेते हैं चंपई सोरेन दोस्तों झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी से हैं और यह झारखंड के सातवें नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं। बात करें झारखंड की, दोस्तों झारखंड की जो राजधानी है रांची है। झारखंड राज्य का गठन 15 नवंबर 2000 को हुआ था। झारखंड में लोकसभा सीटों की संख्या 14 है, राज्यसभा सीटें हैं 6, विधानसभा सीटों की संख्या है बयासी। आगे देखते हैं राजस्थान। दोस्तों वर्तमान में राजस्थान के जो मुख्यमंत्री बने हैं श्री भजन लाल शर्मा हैं, ये इनका फोटो है दोस्तों। साथ ही देखिए राजस्थान के वर्तमान में राज्यपाल कौन है, तो इनका नाम है दोस्तों कालराज मिश्र, ये इनका फोटो है। आगे देख लेते हैं दोस्तों श्री भजन लाल शर्मा भारतीय जनता पार्टी से हैं। यह राजस्थान के वर्तमान में चौदहवें नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं। साथ ही देखिए राजस्थान की राजधानी की, तो दोस्तों राजस्थान की जो राजधानी है ये है जयपुर। राजस्थान राज्य का गठन दोस्तों 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। राजस्थान में लोकसभा सीटों की संख्या है 25, राज्यसभा सीटें हैं 10। साथ ही हम देखें राजस्थान के उप मुख्यमंत्री की, तो वह है सुश्री दिया कुमारी जो बीजेपी पार्टी से हैं। श्री प्रेमचंद बैरवा ये भी बीजेपी पार्टी से हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं मध्य प्रदेश। दोस्तों वर्तमान में मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं वो बने हैं डॉक्टर मोहन यादव, ये इनका फोटो है। बात करें मध्य प्रदेश के वर्तमान में राज्यपाल कौन है, तो दोस्तों वो है मंगूबाई छगनभाई पटेल और ये इनका फोटो है। नेक्स्ट देखते हैं डॉक्टर मोहन यादव दोस्तों भारतीय जनता पार्टी से है। यह वर्तमान में मध्य प्रदेश के 19वें नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं।
मध्य प्रदेश के बारे में देखें दोस्तों तो मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। मध्य प्रदेश राज्य का गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। मध्य प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या है 29, राज्यसभा सीटें हैं 11, विधानसभा सीटें हैं 230। आगे देखते हैं छत्तीसगढ़ के दोस्तों वर्तमान में जो मुख्यमंत्री बने हैं वो बने हैं विष्णुदेव साय। बात करें छत्तीसगढ़ में वर्तमान के राज्यपाल की तो दोस्तों उनका नाम है विश्वभूषण हरिचंदन, ये इनका फोटो है दोस्तों। आगे देख लेते हैं विष्णुदेव साय दोस्तों भारतीय जनता पार्टी से हैं। यह छत्तीसगढ़ के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री बने हैं। ये टॉपिक आपके एग्जाम से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। बात करें छत्तीसगढ़ की वर्तमान में राजधानी की तो दोस्तों छत्तीसगढ़ की जो राजधानी है यह है रायपुर। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन 1 नवंबर सन 2000 को हुआ था। छत्तीसगढ़ में लोकसभा सीटों की संख्या है 11, राज्यसभा सीटें हैं 5, विधानसभा सीटों की संख्या है 91। आगे देखते हैं मिजोरम के दोस्तों वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं वो है लाल दुहोमा, ये इनका फोटो है। बात करें मिजोरम के वर्तमान में राज्यपाल की तो दोस्तों इनका नाम है हरि बाबू कंभमपति, ये इनका फोटो है। आगे देखें लाल दुहोमा दोस्तों जोरम पीपल्स पार्टी से हैं और ये वर्तमान में मिजोरम के छठवें नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं। मिजोरम के बारे में देखें तो दोस्तों मिजोरम की राजधानी है आइजॉल। मिजोरम राज्य का गठन 20 फरवरी 1987 को हुआ था। मिजोरम की लोकसभा सीटों की संख्या 1 है, राज्यसभा सीटें 1 है, विधानसभा सीटों की संख्या 40 है। नेक्स्ट देखते हैं तेलंगाना के दोस्तों वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं रेवंत रेड्डी। साथ ही हम देखें तेलंगाना में वर्तमान में राज्यपाल की तो दोस्तों उनका नाम है सीपी राधाकृष्णन, ये इनका फोटो है। आगे देखें रेवंत रेड्डी दोस्तों भारतीय कांग्रेस पार्टी से हैं। यह तेलंगाना के वर्तमान में दूसरे नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं। तेलंगाना के बारे में देखें तो दोस्तों तेलंगाना की जो राजधानी है वह है हैदराबाद। तेलंगाना राज्य का गठन 2 जून 2014 को हुआ था। तेलंगाना में लोकसभा सीटों की संख्या 17 है, राज्यसभा सीटें 7 हैं, विधानसभा सीटों की संख्या 119 है। आगे देख लेते हैं त्रिपुरा के बारे में। त्रिपुरा के दोस्तों वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं वो है मनिक साहा। साथ ही हम देखें त्रिपुरा के वर्तमान में राज्यपाल के बारे में तो दोस्तों इनका नाम है इंद्रसेन रेड्डी नल्लू, ये इनका फोटो है। आगे देख लेते हैं त्रिपुरा के नए राज्यपाल दोस्तों इंद्रसेन रेड्डी नल्लू बने हैं। मनिक साहा जो दोस्तों वर्तमान के मुख्यमंत्री हैं ये भारतीय जनता पार्टी से हैं। त्रिपुरा के बारे में बात करें तो त्रिपुरा की दोस्तों जो राजधानी है अगरतला है। त्रिपुरा राज्य का गठन 21 जनवरी 1972 को हुआ था। त्रिपुरा में लोकसभा सीटों की संख्या 2 है, राज्यसभा सीटें 1 है, विधानसभा सीटों की संख्या 60 है। नेक्स्ट देख लेते हैं असम के दोस्तों वर्तमान में जो मुख्यमंत्री बने हैं वो हैं हेमंत बिस्व शर्मा, ये इनका फोटो है।
असम के दोस्तों वर्तमान में जो राज्यपाल हैं वो बने हैं गुलाब चंद्र कटारिया, ये इनका फोटो है। आगे देखते हैं, असम के नए राज्यपाल दोस्तों गुलाब चंद कटारिया बने हैं। हेमंत बिस्व शर्मा दोस्तों भारतीय जनता पार्टी से हैं। असम के बारे में देखें तो दोस्तों असम की राजधानी है दिसपुर। असम राज्य का गठन दोस्तों 26 जनवरी 1950 को हुआ था। असम में लोकसभा सीटों की संख्या है 14, राज्यसभा सीटें हैं कुल 7। शास्त्रीय नृत्य यहाँ का एक प्रसिद्ध है जिसका नाम है सतरिया। आगे देखते हैं नागालैंड के दोस्तों वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं वो है नेफ्यू रियो, ये इनकी फोटो है। बात करें नागालैंड के वर्तमान में राज्यपाल की तो उनका नाम है ला गणेशन, ये इनका फोटो है। आगे देखते हैं नागालैंड के दोस्तों नए राज्यपाल ला गणेशन बने हैं। Neiphiu Rio Nationalist Democratic Party से हैं। नागालैंड के बारे में देखें तो दोस्तों नागालैंड की जो राजधानी है वो है कोहिमा। नागालैंड राज्य का गठन दोस्तों 1 दिसंबर 1963 को हुआ था। नागालैंड में लोकसभा सीटों की संख्या है 1, राज्यसभा सीटों की संख्या 1 है, विधानसभा सीटें कुल 60 हैं। आगे देखते हैं मणिपुर के बारे में। दोस्तों मणिपुर के जो वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं वो हैं एन बीरेन सिंह, ये इनका फोटो है। बात करें मणिपुर के वर्तमान में राज्यपाल की तो दोस्तों वो उनका नाम है अनुसुईया उइके, ये इनका फोटो है। आगे देखते हैं मणिपुर के नए राज्यपाल दोस्तों अनुसुईया उइके हैं और मणिपुर के वर्तमान में जो दोस्तों मुख्यमंत्री हैं वो हैं एन बीरेन सिंह। मणिपुर के बारे में बात करें तो दोस्तों मणिपुर की जो राजधानी है वह है इम्फाल। मणिपुर राज्य का गठन 1972 में हुआ था। मणिपुर में लोकसभा सीटों की संख्या है 2, राज्यसभा सीटों की संख्या 1 है। मणिपुर का एक प्रसिद्ध दोस्तों शास्त्रीय नृत्य है जिसका नाम है मणिपुरी। आगे देखते हैं मेघालय के बारे में। दोस्तों मेघालय के जो वर्तमान में मुख्यमंत्री बने हैं वो बने हैं फागू चौहान, ये इनका फोटो है। मेघालय के वर्तमान में दोस्तों जो राज्यपाल हैं वो हैं कॉनराड संगमा, ये इनका फोटो है। आगे देखते हैं मेघालय के राज्यपाल दोस्तों कॉनराड संगमा हैं। वहीं मेघालय के वर्तमान में जो मुख्यमंत्री बने हैं वो फागू चौहान हैं। मेघालय के बारे में देखें तो दोस्तों जो मेघालय की राजधानी है वह है शिलोंग। मेघालय राज्य का गठन 21 जनवरी 1972 में हुआ था। मेघालय में लोकसभा सीटों की संख्या 2 है, राज्यसभा सीटों की संख्या 1 है, विधानसभा सीटें कुल 60 हैं। नेक्स्ट देखते हैं कर्नाटक के बारे में। कर्नाटक के दोस्तों वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं सिद्धारमैया, ये इनका फोटो है। वहीं हम देखें कर्नाटक के वर्तमान में राज्यपाल के बारे में तो दोस्तों इनका नाम है थावरचंद गहलोत, ये इनका फोटो है। आगे देखते हैं कर्नाटक के राज्यपाल दोस्तों थावरचंद गहलोत हैं। वहीं कर्नाटक के वर्तमान में मुख्यमंत्री सिद्धारमैया हैं। कर्नाटक के बारे में देखें तो दोस्तों कर्नाटक की जो राजधानी है वो है बेंगलुरु। कर्नाटक राज्य का गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। कर्नाटक में लोकसभा सीटों की संख्या है 28, राज्यसभा सीटें हैं 12। वहीं कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री हैं डी के शिवकुमार।
आगे देखते हैं, महाराष्ट्र के दोस्तों वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं वो बने हैं एकनाथ शिंदे। साथ ही हम देखें महाराष्ट्र के वर्तमान में राज्यपाल की, तो दोस्तों उनका नाम है रमेश बैस, ये इनका फोटो है। आगे देख लेते हैं, महाराष्ट्र के वर्तमान राज्यपाल रमेश बैस हैं। वहीं महाराष्ट्र के वर्तमान में मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं, जो शिवसेना पार्टी से हैं। महाराष्ट्र के बारे में देखें तो दोस्तों महाराष्ट्र की दो राजधानियां हैं। मुंबई यहाँ की ग्रीष्मकालीन राजधानी है, नागपुर जो है यहाँ की शीतकालीन राजधानी है। महाराष्ट्र राज्य का गठन 1 मई 1960 को हुआ था। महाराष्ट्र में लोकसभा सीटों की संख्या 48 है, राज्यसभा सीटों की संख्या 19 है। महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री हैं देवेंद्र फडणवीस और अजीत पवार। आगे देख लेते हैं, बिहार के दोस्तों वर्तमान में जो मुख्यमंत्री बने हैं वो बने हैं नीतीश कुमार, ये इनका फोटो है। साथ ही हम देखें बिहार के वर्तमान में जो राज्यपाल हैं ये कौन है, तो इनका नाम है राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, ये इनका फोटो है दोस्तों। आगे देखते हैं, बिहार के नए राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर बने हैं। बिहार के वर्तमान में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं। दोस्तों ये जनता दल पार्टी से हैं। बिहार के बारे में देखें तो दोस्तों बिहार की राजधानी पटना है। बिहार का गठन 22 मार्च 1912 को हुआ था। बिहार में लोकसभा सीटों की संख्या है 40, राज्यसभा सीटों की संख्या है 16। बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं विजय कुमार सिन्हा और सम्राट चौधरी। आगे देख लेते हैं हिमाचल प्रदेश के बारे में, तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश के जो वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं वो हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू, ये इनका फोटो है। साथ ही हम देखें हिमाचल प्रदेश के वर्तमान में राज्यपाल के बारे में, तो इनका नाम है दोस्तों शिव प्रताप शुक्ला, ये इनका फोटो है। आगे देखते हैं, हिमाचल प्रदेश के नए राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ला बने हैं। सुखविंदर सिंह सुक्खू भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी से हैं। हिमाचल प्रदेश के बारे में देखें तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश की जो राजधानी है, यहाँ की दो राजधानियाँ हैं। शिमला यहाँ की ग्रीष्मकालीन राजधानी है और धर्मशाला यहाँ की शीतकालीन राजधानी है। हिमाचल प्रदेश का गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। हिमाचल प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या है 4, राज्यसभा सीटों की संख्या 3 है। उप मुख्यमंत्री हैं यहाँ के मुकेश अग्निहोत्री। आगे देखते हैं गुजरात के दोस्तों वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं ये हैं भूपेंद्र पटेल। साथ ही हम देखें गुजरात के वर्तमान में राज्यपाल कौन है, तो दोस्तों इनका नाम है आचार्य देवव्रत और ये इनका फोटो है। आगे देखते हैं गुजरात के राज्यपाल आचार्य देवव्रत हैं। गुजरात के वर्तमान में मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल हैं और ये बीजेपी पार्टी से हैं। गुजरात के बारे में देखें दोस्तों तो गुजरात की जो राजधानी है ये गांधीनगर है। गुजरात राज्य का गठन 1 मई 1960 को हुआ था। गुजरात में लोकसभा सीटों की संख्या 26 है, राज्यसभा सीटों की संख्या 11 है। आगे देखते हैं पश्चिम बंगाल के दोस्तों वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं ममता बनर्जी, ये इनका फोटो है। बात करें पश्चिम बंगाल के वर्तमान में राज्यपाल की तो इनका नाम है सी वी आनंद बोस, ये इनका फोटो है। आगे देखते हैं पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सी वी आनंद बोस हैं। ममता बनर्जी जो हैं दोस्तों वह तृणमूल कांग्रेस पार्टी से हैं। पश्चिम बंगाल के बारे में देखें तो दोस्तों पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है। पश्चिम बंगाल राज्य का गठन 15 अगस्त सन 1947 को हुआ था। पश्चिम बंगाल में लोकसभा सीटों की संख्या 42 है, राज्यसभा सीटों की संख्या 16 है। आगे देख लेते हैं उत्तराखंड के दोस्तों वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं पुष्कर सिंह धामी, ये इनका फोटो है। साथ ही हम देखें उत्तराखंड के वर्तमान में राज्यपाल के बारे में तो इनका नाम है गुरमीत सिंह और ये इनका फोटो है दोस्तों। आगे देख लेते हैं उत्तराखंड के वर्तमान में मुख्यमंत्री दोस्तों पुष्कर सिंह धामी हैं और ये बीजेपी पार्टी से हैं। वहीं उत्तराखंड के वर्तमान में जो राज्यपाल हैं ये गुरमीत सिंह हैं। उत्तराखंड के बारे में देखें दोस्तों तो उत्तराखंड की दो राजधानियां हैं। देहरादून यहाँ की शीतकालीन राजधानी है और गैरसैंण जो है दोस्तों ये ग्रीष्मकालीन राजधानी है। उत्तराखंड राज्य का गठन 9 नवंबर 2000 को हुआ था। उत्तराखंड में लोकसभा सीटों 5 हैं, राज्यसभा सीटों की संख्या 3 है। आगे देखते हैं तमिलनाडु के बारे में। दोस्तों तमिलनाडु के वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं एम के स्टालिन, ये इनका फोटो है। बात करें तमिलनाडु के वर्तमान में राज्यपाल की तो इनका नाम है आर एन रवि, ये इनका फोटो है। आगे देख लेते हैं तमिलनाडु के राज्यपाल आर एन रवि हैं। एम के स्टालिन जो हैं दोस्तों वो द्रविड़ मुन्नेत्र कज़गम डी एम के पार्टी से हैं। तमिलनाडु के बारे में देखें तो तमिलनाडु की राजधानी है दोस्तों चेन्नई। तमिलनाडु राज्य का गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। तमिलनाडु में लोकसभा सीटों की संख्या उनतालीस है, राज्यसभा सीटों की संख्या 18 है। यहाँ का एक प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है भरतनाट्यम। आगे देखते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में। दोस्तों उत्तर प्रदेश के वर्तमान में जो मुख्यमंत्री बने हैं वो बने हैं योगी आदित्यनाथ। साथ ही हम देखें उत्तर प्रदेश के वर्तमान में जो राज्यपाल कौन है तो ये हैं दोस्तों आनंदीबेन पटेल, ये इनका फोटो है। आगे देखें उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं और उत्तर प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं और ये बीजेपी पार्टी से हैं। उत्तर प्रदेश के बारे में देखें दोस्तों तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। उत्तर प्रदेश का गठन 24 जनवरी 1950 को हुआ था। उत्तर प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या 80 है, राज्यसभा सीटों की संख्या 31 है। उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री दोस्तों केशव प्रसाद मौर्य और ब्रजेश पाठक हैं। उत्तर प्रदेश का एक प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य कथक है।
आगे देखते हैं केरल के दोस्तों वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं पिनराई विजयन। केरल के वर्तमान में राज्यपाल के बारे में पता करें तो वो हैं आरिफ मोहम्मद खान, ये इनका फोटो है। आगे देख लेते हैं, केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान हैं। केरल के वर्तमान में मुख्यमंत्री पिनराई विजयन हैं। केरल के बारे में देखें दोस्तों तो केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है। केरल राज्य का गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। केरल में लोकसभा सीटों की संख्या 20 है, राज्यसभा सीटों की संख्या 9 है। केरल का एक प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है कथकली और मोहिनी अट्टम। आगे देख लेते हैं गोवा के दोस्तों वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं वह हैं प्रमोद सावंत, ये इनका फोटो है। गोवा के वर्तमान में जो राज्यपाल हैं यह है पी एस श्रीधरन पिल्लई, ये इनका फोटो है। आगे देखें, गोवा के राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लई हैं। गोवा के वर्तमान में मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हैं जो बीजेपी पार्टी से हैं। गोवा के बारे में बात करें दोस्तों तो गोवा की राजधानी पणजी है। गोवा का गठन 30 मई 1987 को हुआ था। गोवा में लोकसभा सीटों की संख्या 2 है, राज्यसभा सीटें कुल 1 है। आगे देख लेते हैं पंजाब के बारे में। दोस्तों पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान हैं। वहीं हम बात करें पंजाब में वर्तमान में राज्यपाल की तो दोस्तों इनका नाम है बनवारी लाल पुरोहित और ये इनका फोटो है। आगे देख लेते हैं पंजाब के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित हैं। पंजाब के वर्तमान में मुख्यमंत्री भगवंत मान हैं जो आम आदमी पार्टी से है। पंजाब के बारे में देखें दोस्तों तो पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है, ये एक केंद्र शासित प्रदेश है। पंजाब का गठन दोस्तों 26 जनवरी 1950 को हुआ था। पंजाब में लोकसभा सीटों की संख्या 13 है, राज्यसभा सीटें कुल 7 हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं तो दोस्तों इसी के लिए अब हम कुछ केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री एवं राज्यपालों के बारे में देख लेते हैं। लद्दाख के बारे में तो दोस्तों लद्दाख जो है इसकी राजधानी है लेह। केंद्र शासित प्रदेश का गठन 31 अक्टूबर 2019 को हुआ था। लद्दाख के जो उपराज्यपाल हैं ये बी डी मिश्रा हैं, ये इनका फोटो है। लद्दाख में कुल 2 जिले हैं। नेक्स्ट है दिल्ली के बारे में। दोस्तों दिल्ली के जो राजधानी है यह है नई दिल्ली। दिल्ली जो है केंद्र शासित प्रदेश का गठन 1 फरवरी सन उन्नीस सौ बानवे को हुआ था। दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, ये आम आदमी पार्टी से हैं और दोस्तों ये इनका फोटो है। दिल्ली के उपराज्यपाल हैं विनय कुमार सक्सेना। दिल्ली में कुल दोस्तों 11 जिले हैं, लोकसभा सीटें हैं 7, राज्यसभा सीटों की संख्या 3 है। नेक्स्ट देखते हैं पुडुचेरी। दोस्तों पुडुचेरी की जो राजधानी है वह है पौंडीचेरी। पुडुचेरी का गठन दोस्तों 1 जुलाई उन्नीस को हुआ था। पुडुचेरी के मुख्यमंत्री हैं एन रंगास्वामी, ये इनका फोटो है। पुडुचेरी के दोस्तों जो उपराज्यपाल हैं वो हैं सीपी राधाकृष्णन। पुडुचेरी में कुल 4 जिले हैं, लोकसभा सीटें 1 है, राज्यसभा सीटों की संख्या 1 है।
नेक्स्ट है अंडमान निकोबार के बारे में। दोस्तों अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर है। केंद्र शासित प्रदेश का गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। अंडमान निकोबार के उपराज्यपाल हैं देवेंद्र कुमार जोशी, ये इनका फोटो है। यहाँ के मुख्य सचिव है दोस्तों केशव चंद्र। अंडमान निकोबार में कुल 3 जिले हैं। लोकसभा सीटों की संख्या 1 है। नेक्स्ट देखते हैं जम्मू कश्मीर के बारे में। दोस्तों जम्मू कश्मीर की जो राजधानी है वह 2 राजधानियां हैं। जम्मू यहाँ की ग्रीष्मकालीन राजधानी है, श्रीनगर यहाँ की शीतकालीन राजधानी है। दोस्तों जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के रूप में इसका गठन 31 अक्टूबर 2019 को हुआ था। यहाँ के उपराज्यपाल दोस्तों मनोज सिन्हा है, ये इनका फोटो है। जम्मू कश्मीर में कुल दोस्तों 20 जिले हैं। नेक्स्ट देखते हैं चंडीगढ़ के दोस्तों वर्तमान में जो राजधानी है वो चंडीगढ़ है। चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश के रूप में इसका गठन 7 अक्टूबर 1953 को हुआ था। चंडीगढ़ के दोस्तों वर्तमान में जो प्रशासक हैं वो हैं बनवारी लाल पुरोहित, इन्हें अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। चंडीगढ़ के दोस्तों जो मुख्य सचिव हैं राजीव वर्मा हैं। चंडीगढ़ में कुल 1 जिले हैं। लोकसभा सीटों की संख्या 1 है। दोस्तों जो बनवारी लाल पुरोहित हैं वह वर्तमान में पंजाब के राज्यपाल भी हैं और उन्हें चंडीगढ़ का अतिरिक्त प्रभार प्रशासक के रूप में नियुक्त किया गया है। आगे देखते हैं दादर एवं नगर हवेली तथा दमन दीव की दोस्तों जो राजधानी है वो है दमन। केंद्र शासित प्रदेश के रूप में इसका गठन 26 जनवरी सन 2020 को हुआ था। दादर नगर हवेली के जो वर्तमान में प्रशासक हैं वह हैं प्रफुल्ल पटेल, ये इनका फोटो है। यहाँ के दोस्तों जो मुख्य सचिव है वो हैं अमित सिंगला। दादर नगर हवेली और दमन दीव में दोस्तों कुल 3 जिले हैं। लोकसभा सीटों की संख्या 2 है। नेक्स्ट देख लेते हैं लक्षद्वीप। दोस्तों इसकी राजधानी है कवरत्ती। केंद्र शासित प्रदेश के रूप में इसका गठन 1 नवंबर सन 1956 को हुआ था। लक्षद्वीप के प्रशासक दोस्तों प्रफुल्ल पटेल हैं। यहाँ पर लोकसभा सीटों की संख्या कुल 1 है। नेक्स्ट है तो दोस्तों इसी के साथ आज के लिए इतना ही। आपके लिए टेस्ट का एक क्वेश्चन आ रहा है जिसके आंसर आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताने हैं। क्वेश्चन है उड़ीसा के दोस्तों नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? 4 ऑप्शन है आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है झारखंड के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? ये 4 ऑप्शन है आपके पास। तो दोस्तों इन दोनों ही क्वेश्चंस के आंसर आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताने हैं। साथ ही आपको मुझे यह भी बताना है कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसे अपने दोस्तों के साथ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिए। और अगर आप कोई नया टॉपिक पढ़ना चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तब तक के लिए आज के लिए इतना ही। Thank you very much. हम आपको मिलेंगे अपने नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।